नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? अगर आप वकालत के पेशे से जुड़े हुए हैं या वकालत कर रहे हैं तो आपके मन में समय-समय पर यह प्रश्न उठता होगा कि वकील और जज जो है इनका सफ़ेद और काला ड्रेस कोड क्यों होता है और साथ ही जो बैंड लगाई जाती है नेक बैंड, उसके पीछे की क्या कहानी है, क्यों ये साधारण टाई से अलग है। अगर आपने देखा हो, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, दो आयताकार पट्टियां गले से निकलती हुई दिखाई पड़ रही हैं, इसे ही नेक बैंड कहा जाता है। तो आज मैं आपको इसके इतिहास के बारे में बता रहा हूं, ज़रूर ध्यान से सुनिए, लास्ट तक इस लेक्चर से जुड़े रहिए। और अगर आपको मेरी बातें पसंद आ रही हैं और समझ आ रही हैं तो अपने सारे अधिवक्ता मित्रों तक इस वीडियो को पहुंचाइए और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आप ऐसे लेक्चर सुनते रहना चाहते हैं। तो दोस्तों, बात बहुत पुरानी है, कहानी शुरू होती है 1327 से। 1327 में जब एडवर्ड थर्ड ने रॉयल कोर्ट में भाग लेने के लिए ड्रेस कोड के आधार पर न्यायाधीशों यानी जजेस के लिए वेशभूषा तैयार करवाई थी। लेकिन ब्रिटेन में 13वीं सदी के अंत में इस पेशे की संरचना को सख्ती से जजों के बीच में विभाजित कर दिया गया। सार्जेंट अपने सिर पर एक सफेद बाल का विग पहनते थे और सेंट पेल्स कैथेड्रल में प्रैक्टिस करते थे। वकीलों को चार भागों में स्टूडेंट, प्लीडर, बेंचर और बैरिस्टर में विभाजित कर दिया गया था, जो जजों का स्वागत करते थे और मूलतः शाही घराने या अभिजात्य परिवार से होते थे। उस समय सुनहरे कपड़े पर लाल और भूरे रंग से तैयार गाउन इस बात का फैशन बन गया था। 1600 में इस पैटर्न में बदलाव आया और 1637 में प्रीवी काउंसिल ने फैसला सुनाया कि समाज के अनुसार वकीलों को भी कपड़े पहनने चाहिए। इस प्रकार वकीलों द्वारा पूरी लंबाई की गाउन पहनने की प्रवृत्ति शुरू हुई। 1685 में परिधान के रूप में रोब्स को अपनाया गया था, जो चार्ल्स द्वितीय के निधन के कारण शोक का प्रतीक माना जाता था। ऐसा माना जा रहा था कि गाउन और विग न्यायाधीशों और वकीलों को अन्य व्यक्तियों से अलग भी करते हैं। इसके अलावा 1694 में क्वीन मैरी सेकेंड जो है उनकी चेचक से मृत्यु हो गई और उनके पति राजा विलियम्स थर्ड ने सभी न्यायाधीशों और वकीलों को सार्वजनिक शोक की निशानी के रूप में काले गाउन को पहनने की अनुमति दी और कहा कि इसे पहनकर ही अदालत में इकट्ठा हों। लेकिन इस आदेश को जो एक बार लागू कर दिया गया था फिर कभी रद्द नहीं किया गया और ये प्रथा बन गई। हालांकि वकीलों को भी यह पहनावा पसंद आया और बाद में इसे ही ड्रेस कोड के रूप में अपना लिया गया, क्योंकि ये ड्रेस कोड उन्हें अदालत में अलग पहचान देती है। भारत में जब एडवोकेट्स एक्ट 1961 आया तो इसी परिधान को एडवोकेट्स के ड्रेस कोड के रूप में अपना लिया गया। एक जानकारी आपको और दे दूं कि वकीलों द्वारा जो पहना जाता है सफेद कॉलर बैंड, इसका इतिहास भी अपने आप में है। 1640 यानी 1640 में कुछ वकील शर्ट के कॉलर के छिपाने के लिए लिनन के सादे बैंड का प्रयोग करते थे। ये बैंड मूल रूप से चौड़े होते थे और लेस के साथ बांधे जाते थे। 1860 तक ये बैंड दो आयतों के रूप में विभाजित हो गए थे, जो आधुनिक बैरिस्टर के कॉलर बैंड के समान ही होते थे।
एक सिद्धांत ये भी माना जाता है कि ये जो आयताकार बैंड है व्हाइट कलर के, ये मोजेस के टैबलेट, जिसे टैबलेट ऑफ मोजेस कहा जाता है, जिसमें टेन कमांडमेंट्स लिखे गए थे, उनका प्रतिनिधित्व करती है, यानी रिप्रेजेंट करती है उनको, जिसे लंबे समय तक डॉक्टर, पादरी और विद्वान लोग विद्वत्ता के सूचक के रूप में पहनते थे। यही कारण है कि कालांतर में वकीलों ने भी इस बैंड को अपना लिया। दूसरी ओर यह भी माना जाता है कि काले के साथ सफेद जो है ये किसी भी चीज को स्पष्ट करने के मैसेज यानी संदेश के समान है। हम कहते हैं ना, काला सफेद अलग-अलग हो गया, मतलब चीजें स्पष्ट हो गईं। इसीलिए सफेद रंग का शर्ट है, सफेद रंग का बैंड है और काले रंग का कोट है। साथ ही सफेद रंग जो है वो पवित्रता का सूचक माना जाता है और न्याय का प्रतीक माना जाता है। तो सफेद और काले का संबंध इस बात से है। एक बात मैं और आपको समझा दूं, एक रिसर्च में मुझे ये भी मिला कि काला रंग जो है वो अथॉरिटी और साथ ही रॉयल्टी, इन दोनों का भी प्रतिनिधित्व करता है। तो काले रंग का जो संबंध है वो अथॉरिटी से है कि जब कोर्ट कहता है हम आदेश देते हैं, या वकील एक अधिकार स्वरूप कोर्ट में जाकर के किसी बात की मांग करता है, काला रंग उसको रिप्रेजेंट करता है। और सफेद रंग जो है ये न्याय, पवित्रता और शुद्धता को रिप्रेजेंट करता है। मुझे उम्मीद है कि इस छोटे से लेक्चर में खूब सारी जानकारी आपको मिल गई होगी। जुड़े रहना आपके अपने फेवरेट प्लेटफॉर्म Vidhik Shiksha से। नमस्कार, जय हिंद।